परमेश्वर के नाम की महिमा हो। आज हम लूका 11 अध्याय 27-28 वचन को पढ़ेंगे और उसमें से हम मनन करेंगे। जब वह ये बातें कह ही रहा था तो भीड़ में से किसी स्त्री ने ऊँचे शब्द से कहा, धन्य है वो गर्भ जिसमें तू रहा और वे स्तन जो तूने चूसे। उसने कहा, हाँ, परंतु धन्य वे हैं जो परमेश्वर का वचन सुनते और मानते हैं। हम प्रार्थना करेंगे। है स्वर्गीय पिता परमेश्वर पिता, आप हमसे बात कीजिए पिता, पवित्र आत्मा आप हमको इस वचनों में से सिखाइए। आप हमसे क्या बात करना चाहते हो, इन वचनों में से आप हमको क्या सिखाना चाहते हो पवित्र आत्मा, आप वो हमको सिखाइए, हम आपके आवाज़ को सुन सके, हम इसमें से सीख सके पिता, और उसको हम, हम हमारे जीवन में काम में ला सके। हमको मदद करो पवित्र आत्मा, आप हमारे शिक्षक हो, आप हमें सिखाओ पवित्र आत्मा। यीशु मसीह के नाम से मांगते हो पिता, आमेन। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि हमको एक बड़े सवाल का यहाँ पे हमको यीशु मसीह जवाब दे रहे हैं, हमको एक जवाब मिल रहा है यहाँ पे कि कौन धन्य है, धन्य कौन है। तो यहाँ पे एक स्त्री, जब यीशु मसीह भीड़ में से वो भीड़ में से वो उनको बातें कर रहे थे, वो उनको सिखा रहे थे, तब एक स्त्री आकर अचानक वो चिल्लाने लगती है ऊँचे शब्द से कि धन्य है वह गर्भ जिसमें तू रहा और वे स्तन जो तूने चूसे। मतलब यहाँ पे वो किसको दर्शा रही है, वो यीशु मसीह के मम्मी को, उनके माता को, मरियम को वो यहाँ पे बता रही है, मरियम को वो यहाँ पे दर्शा रही है। तो उसने वहाँ पे, इसके पहले हम देख सकते हैं कि यीशु मसीह ने गूँगी दुष्टात्मा को निकाला था, तो वहाँ पे वो स्त्री शायद ये सब वो देखा होगा उसने, तो वो वहाँ पे आके वो ऐसे वो बोल रही है, वो उनके मम्मी को, उनको मरियम को वो काफ़ी बढ़ाकर वो बोल रही है कि वो धन्य है, वो बहुत ही धन्य है, ऐसा करके वो यहाँ पे बोल रही है। तो इसके जवाब में इसमें यीशु मसीह क्या उसको उत्तर देते हैं हम देख सकते हैं। यीशु मसीह बोल रहे हैं कि हाँ, परंतु धन्य वे हैं जो परमेश्वर का वचन सुनते और मानते हैं। तो यहाँ पे यीशु मसीह उसको क्या बोल रहे हैं कि हाँ, क्योंकि वो धन्य है, मरियम धन्य है, लेकिन धन्य वे हैं, इससे भी बढ़कर धन्य वे लोग हैं जो परमेश्वर के वचन को सुनते हैं और उसको मानते हैं, ऐसा करके यीशु मसीह यहाँ पे वो बोल रहे हैं। तो यहाँ पे वो स्त्री क्या कर रही है, हम देख सकते हैं कि वो स्त्री यीशु मसीह से भी वो बढ़कर वो मरियम को वो यहाँ पे एक वो बोल रही है, ऊँचा करके वो उनको बोल रही है कि वो धन्य है, उनके वजह से यहाँ पे हुआ। वो अपने ध्यान को वो वहाँ पे अपने फोकस को वो मरियम के ऊपर वो लेकर जा रही है कि उसका ईश, मरियम के द्वारा यीशु मसीह आए, इसके लिए वो उस, उन गर्भ को वो धन्य कह रही है। तो वो कहना क्या चाह रही है कि मरियम के द्वारा ये हुआ, ऐसे करके वो बोल रही है और वो उसको धन्य बोल रही है। तो मरियम धन्य है क्योंकि वो खुद एक वचन में हम पढ़ सकते हैं, लूका पहला अध्याय 48 वचन में हम देख सकते हैं। जब वो मरियम गीत गाती है तब वो ऐसा बोलती है, क्योंकि उसने अपनी दासी की दीनता पर दृष्टि की है, इसलिए देखो अब से सब युग युग के लोग मुझे धन्य कहेंगे, क्योंकि उस शक्तिमान ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं, उसका नाम पवित्र है। तो वो यहाँ पे खुद बोलती है कि लोग मुझे धन्य कहेंगे। उसके बाद वो बोलती है क्योंकि परमेश्वर ने उसके लिए क्या किए, उसके लिए बड़े बड़े काम किए, क्योंकि उस शक्तिमान ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं। तो मरियम भी क्या बोल रही है कि लोग मुझे धन्य कहेंगे क्योंकि परमेश्वर ने मेरे लिए बड़े बड़े काम को परमेश्वर ने मेरे लिए किया है। तो आज लोग क्या करते हैं, आज लोग समझते हैं कि हाँ मरियम के द्वारा ही यीशु मसीह आए, अगर मरियम नहीं होती तो यीशु मसीह नहीं आ पाते, हमारा उद्धार मरियम के कारण हुआ, ऐसे करके वो लोग हमारे दिमाग, अपने दिमाग में एक झूठ को पालते हैं। तो शैतान ऐसे ऐसे झूठ को वो बोलता है, वो हमारे ध्यान को, जो मेन चीज है उसमें से हमारे ध्यान को वो हटाता है। यीशु मसीह ही हमारे उद्धार के कारण है, यीशु मसीह के द्वारा ही हम उद्धार पाते हैं, यीशु मसीह के द्वारा ही हम अनंत जीवन को पाते हैं। लेकिन शैतान ऐसे झूठ बोलेगा नहीं, अगर मरियम नहीं होती तो ऐसे करके वो मन के अंदर झूठ बोलता और ऐसे कुछ कुछ वचनों को लेकर वो अपने इसमें उसको अपने इसमें मोड़कर उसको बोलते हैं कि हाँ मरियम ही परमेश्वर है, ऐसे ऐसे करके वो लोग गलत गलत बोलने लगते हैं। मरियम हमारे जैसे एक इंसान ही है, परमेश्वर ने उसको चुन लिया और परमेश्वर ने उसके लिए बड़े बड़े काम को किए हैं। तो वो एक, एक बहुत ही खास किरदार को वो मरियम निभा रही है, लेकिन हमारे उद्धार का कारण, हमारा मेन मकसद हमारा वो मरियम नहीं है, उनके द्वारा यीशु मसीह आए। तो हमारे मेन मकसद हमारे यीशु मसीह ही है। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि वो स्त्री को यीशु मसीह काफी एक अच्छा जवाब देते हैं। वो स्त्री को यीशु मसीह बोलते हैं, हाँ, परंतु धन्य वे हैं जो परमेश्वर का वचन सुनते और मानते हैं। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि यीशु मसीह उसको अच्छे से बोल रहे हैं कि हाँ, लेकिन इससे भी बढ़कर धन्य वे लोग हैं जो परमेश्वर के वचन को सुन रहे हैं और उसको मान रहे हैं। तो यहाँ पे परमेश्वर के वचन खुद यीशु मसीह, यीशु मसीह खुद परमेश्वर के वचन है, वो खुद वहाँ पे उसके सामने खड़े हैं, लेकिन वो स्त्री, उसका ध्यान कहाँ पे जा रहा है? उसका ध्यान मरियम के ऊपर जा रहा है। इसके लिए यीशु मसीह वहाँ पे वो बोल रहे हैं कि परमेश्वर के वचन को जो सुनते हैं और उसको मानते हैं वे ही धन्य हैं। जैसे हम एक वचन पढ़ सकते हैं, यूहन्ना पहला अध्याय चौदह वचन, और वचन देहधारी हुआ और अनुग्रह और सच्चाई से परिपूर्ण होकर हमारे बीच में डेरा किया और हमने उसकी ऐसी महिमा देखी जैसी पिता की इकलौते की महिमा। तो यीशु मसीह ही परमेश्वर के वचन है, वो खुद वहाँ पे देहधारी, वो खुद वहाँ पे आए हुए हैं। तो आज हमको भी उस स्त्री के जैसा नहीं रहना है जो यीशु मसीह को छोड़कर वो उनके मरियम को वो ऊपर उसका फोकस जा रहा है। यीशु मसीह परमेश्वर के वचन है, हमें उनको, हमारा ध्यान यीशु मसीह के ऊपर होना चाहिए। यीशु मसीह के द्वारा ही हमारा उद्धार होता है, हमें अनंत जीवन मिलता है, हम स्वर्ग जाते हैं, हमारा पिता के साथ मेल हुआ है। तो हमें उन पर ध्यान रखना है, अपने ध्यान को हमें उन पर रखना है। और यहाँ पे एक और चीज़ हम देखते हैं कि जो धन्य कौन है, जो परमेश्वर के वचन को सुनते हैं और उसको मानते हैं। तो हमको परमेश्वर के वचन को सिर्फ सुनने वाले नहीं रहना चाहिए, उसके अनुसार हमें क्या करना है, हमारे जीवन में हमको काम करना है, उसके अधीन होना है। जैसे हम देखते हैं मरियम को भी हम देखते हैं, परमेश्वर का वचन उसके पास स्वर्गदूत के द्वारा पहुँचाया गया, तो मरियम क्या करती है, वो वहाँ पे उनके अधीन हो रही है, वो उस बात को मान रही है, इसके लिए वो धन्य कहला रही है। तो आज हमको भी क्या करना है, हमको भी परमेश्वर के वचन को सुनना है और उसके अनुसार हमको चलना है। तो हम एक वचन पढ़ सकते हैं, भजन संहिता पहला अध्याय। तो हम भजन संहिता पहला अध्याय पहला, दूसरा, तीसरा वचन पढ़ सकते हैं।
क्या ही धन्य है वह पुरुष जो दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलता और न पापियों के मार्ग में खड़ा होता और न ठट्ठा करने वालों की मंडली में बैठता है, परंतु वह तो यहोवा की व्यवस्था से प्रसन्न रहता और उसकी व्यवस्था पर रात दिन ध्यान करता रहता है। वह उस वृक्ष के समान है जो बहती नालियों के किनारे लगाया गया है और अपनी ऋतुओं में फलता है और जिसके पत्ते कभी मुरझाते नहीं, इसलिए जो कुछ वो पुरुष करे वह सफल होता है। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि कौन पुरुष धन्य है जो परमेश्वर की व्यवस्था से वो प्रसन्न रहता है और उनके वचन पर वो रात दिन उनके वचन पर वो ध्यान लगाए रहता है। परमेश्वर की व्यवस्था मतलब उनके जो वचन उन्होंने बोले हैं कि ऐसे करो, तो परमेश्वर हमसे जो बात करते हैं उस पे हमें क्या करना, हमें रात दिन ध्यान करना है, उसी में हमें लगे रहना, उसके अनुसार हमें काम को करना है। क्योंकि वो यहाँ पे क्या कर रहा है, पहले वचन में हम देख जैसे देख सकते हैं कि वो क्या कर रहा है, वो दुष्टों की युक्ति पर वो नहीं चल रहा है और पापियों के मार्ग में वो खड़ा नहीं हो रहा और ठट्ठा करने वालों की मंडली में वो नहीं बैठ रहा है। जो परमेश्वर को पसंद नहीं है, परमेश्वर के वचन में जैसा लिखा है वो वहाँ पे वो कर रहा है। तो उसका जीवन कैसा है, उसका जीवन एक सफल जीवन है, हम देख सकते हैं। तो वो ही धन्य है जो परमेश्वर के वचन को सुन रहे हैं, सिर्फ सुनने वाले नहीं, जो सुनकर उसको मान भी रहे हैं, उनके जीवन को उस परमेश्वर के वचन पर वो दृढ़ बना रहे हैं, वही धन्य लोग हैं। तो हमको भी क्या करना है, परमेश्वर के वचन को हमें सुनना है, उसको क्या करना है, सुनकर हमें बात को मानना है। जैसे आ, हम हम मिरर में देखते हैं तो हम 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 हमारे चेहरे को एक आईने में देखते हैं तो हम क्या करते हैं, हम सिर्फ हमारे चेहरे पे कोई कुछ गंदा लगा होगा तो हम क्या करते हैं, हम उसको साफ करते हैं उस आईने में देख के। तो वैसे ही परमेश्वर का वचन क्या है हमारे लिए, वो एक आईना जैसा है। तो हम क्या करना है, सिर्फ देख के हम हाँ अरे हाँ मेरे चेहरे पे कुछ गंदा लगा हुआ है, ऐसे देख के हम चले जाएँगे क्या? हम उसको क्या करते हैं, हम तुरंत हमारे उसको साफ करते हैं, हमारे चेहरे पे जो गंदगी है उसको हम साफ करते हैं, तो हम साफ हो जाते हैं। वैसे ही हमको क्या करना है, सिर्फ वचन को सुनने वाले नहीं रहना, उसको क्या करना, हमको मानना भी है। हमारे जीवन में उसको पूरा पूरा उनके वचनों से हमको भरे रहना है। और हमारा जीवन कैसा रहता है, उस वृक्ष के समान रहता है जो वो पूरा बहती नालियों के किनारे वो लगाया गया है, वो सफलता के साथ वो हमारा जीवन रहता है।
तो आज हम अपने ध्यान को यीशु मसीह की ओर हम रखेंगे, हम इधर उधर हम नहीं रखेंगे, क्योंकि शैतान झूठ बोलेगा हमारे मन में आके कि नहीं नहीं, यीशु मसीह पे ध्यान मत रख, परमेश्वर के वचन पर ध्यान मत रख, ऐसे करके बहुत सारी चीज़ें आएँगी। लेकिन हमको हमारा ध्यान यीशु मसीह के ऊपर ही होना चाहिए। वही परमेश्वर के वचन है। जैसे हम यूसुफ को देखते हैं कि वो क्या करता है, वो परमेश्वर का वो भय मानता है, वो वैसे ही वो करता रहता है। तो वो क्या हुआ, उसको कोई कमी हुई क्या उसके जीवन में? उसके जीवन में कोई भी कमी नहीं हुई। वो एक राजा के स्थान पर वो आ गया था यूसुफ, क्योंकि वो परमेश्वर का भय मानता रहा, वो उनके वचन को वो मानता रहा। तो वैसे ही हम भी परमेश्वर के वचन को सुनेंगे और हमारे जीवन में हम उसको काम में लाएँगे। तो आज हमने यीशु मसीह को पाया है। हम क्या है, हम धन्य लोग हैं। हमने परमेश्वर के वचन को पाया है। तो हम इस वचन को हम सुनेंगे और भी हम ज़्यादा से ज़्यादा इसको हम हमारे जीवन में काम में लाएँगे। हम इनके वचन, परमेश्वर के वचन को मानते हुए हम अपने जीवन में चलेंगे। तो हम प्रार्थना करेंगे। है स्वर्गीय पिता परमेश्वर, पिता आप हमारी मदद करो। पवित्र आत्मा आप हमें परमेश्वर के वचन के अनुसार आप हमें चलने के लिए मदद करो। आप हमें मदद करो पिता। हमने आपको पाया है पिता, हम कितने धन्य हैं पिता। आपके प्रेम के लिए धन्यवाद परमेश्वर। यीशु मसीह के नाम से मांगते हो पिता, आमीन।